Hello guys, welcome back to the channel. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GSbyAnkitJha में। सो गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अभी रिसेंटली जो आप लोगों ने न्यूज़ में बहुत देखा कि इंडिया में Jammu & Kashmir में मिल चुका है बहुत बड़े स्केल पर Lithium का reserve. Now this is going to benefit India in lot many ways. हमारे देश में एक बहुत बड़ा बदलाव इस Lithium reserve की वजह से आ जाएगा। सिंस अभी तक अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास ज़ीरो रिजर्व था, ज़ीरो रिजर्व ज़ीरो माइनिंग, हम कम्प्लीटली डिपेंडेंट थे कई सारी कंट्रीज़ पर, इंपोर्ट करते थे हम लोग रिफाइंड, Lithium और फिर हमारे देश में काम होता था। अब Lithium का यूज़ बहुत सारे इंडस्ट्री में होता है। आजकल के हिसाब से देखा जाए तो सबसे बड़ा यूज़ आपको जो देखने को मिलेगा that would be in the field of electric vehicles. EVs के फील्ड में बहुत बड़ा योगदान ये, uh, जो Lithium का रिजर्व है, ये Lithium मेटल का यूज़ हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा बड़े स्केल पर होता है। मोर ओवर फार्मा इंडस्ट्री देख लें हम, फार्मा इंडस्ट्री में भी इसका काफ़ी बड़ा रोल है। कई सारे मेडिसिन्स में ये यूज़ होता है, सेरेमिक इंडस्ट्री में इसका यूज़ है, ग्लास इंडस्ट्री में इसका यूज़ है। तो काफ़ी सारी चीज़ों में Lithium आपको यूज़ में मिलेगा। बैटरीज बनाने के लिए तो it is the most important material. So इस वीडियो में हम लोग एक बार ब्रीफ में देखने वाले हैं कि ये Lithium reserve जो Jammu में मिला है, इससे क्या बड़े बदलाव हमारे देश में आने, आने वाले हैं आगे के कुछ सालों में। गवर्नमेंट के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, गवर्नमेंट का प्लान क्या है ऑक्शन को लेकर, और किस तरीके से प्राइजेज में चेंज आ सकता है, और दुनिया में अभी मार्केट लीडर कौन है Lithium reserve में, both in terms of production as well in terms of reserve. तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो सबसे पहली चीज़ आती है ये डिस्कवरी जो 5.9 मिलियन टन यानी 59 लाख टन का जो ये डिस्कवरी हम लोग को मिला है, ये कहाँ से हुआ है? तो ये हमको Jammu के Reasi में मिला, जो कि, अ, Jammu का एक एरिया ऐसा था जहाँ बहुत ज़्यादा अभी हम लोग कहीं डेवलपमेंट नहीं हुई। नदी किनारे, चेनाब नदी के किनारे ये इलाका बसा हुआ है और वहीं पर ये रिजर्व हमको मिला है। सेंट्रल गवर्नमेंट अब ये एक्सपेक्ट कर रही है कि बाय एंड ऑफ जून और बाय मिड ऑफ जून पहला जो राउंड ऑफ ऑक्शन है वो स्टार्ट कर दिया जाए, ताकि माइनिंग को हम धीरे-धीरे, अ, स्टार्ट कर सकें। सिंस इंडिया में अभी Lithium की जैसे हमने बात की प्रोडक्शन भी नहीं था, रिजर्व नहीं था, माइनिंग नहीं थी हमारे पास कई, अब क्योंकि इसमें ग्रेडिंग भी होती है, प्रोसेस ऐसा नहीं है कि एक्सट्रैक्शन का बहुत सिंपल सा प्रोसेस हो, तो हमको इसमें ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी चाहिए। हम दूसरी कंट्री से टेक्नोलॉजी लेंगे जो इस काम में अग-, बहुत आगे हैं, अग्रणी हैं काफ़ी। फॉर एग्जांपल जैसे चाइना की हम बात कर लें, अर्जेंटीना की बात करें या चिले की बात करें, इन सब कंट्रीज़ में एक्सट्रैक्शन काफ़ी बड़े स्केल पर होता है। चाइना इसमें मार्केट लीडर है, लगभग 75% एक्सट्रैक्शन जो है ग्लोबली वो चाइना करता है। रिजर्व चाइना का कंपैरेटिवली काफ़ी कम है, लेकिन एक्सट्रैक्शन बहुत है।
सो, अगर यूएनएफसी की बात की जाए, यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क क्लासिफिकेशन, जो कि फॉसल्स को क्लासीफाई करता है इन डिफरेंट ग्रेड्स, तो अगर आप देखेंगे G four, G three, G two and G one ये ग्रेड है। तो हमारे यहाँ जो मिला है that is in G three prospecting, मतलब एक्सपेक्टेड है कि इतने बड़े स्केल पर ये हमको मेटल मिलेगा। जो जी फोर होता है रिकॉनेसेंस फेज, इसमें हम लोग एक जस्ट अनुमान लगाते हैं, एक अप्रॉक्सीमेशन लगाते हैं। जी थ्री में प्रोस्पेक्टिंग में हम लोग को ये पता है कि श्योरिटी है कि मेटल तो है, उसका शेप, साइज, कितने बड़े स्प्रेड एरिया में वो है, ये सारी चीज़ों को देखा जाता है। जी टू जनरल एक्सप्लोरेशन में तो हम और आगे स्टेज में पहुंच जाते हैं, माइनिंग के लगभग करीब, और डिटेल्ड एक्सप्लोरेशन में फिर हम बात करते हैं कि किस तरीके से क्वालिटी एक्सट्रैक्ट की जाएगी। अब ये बदलाव जो अब नया रिजर्व हमारे पास आ गया, इसकी वजह से इम्पैक्ट क्या पड़ेगा? तो रिजर्व मिलते साथ ही हम दुनिया में सिक्स्थ नंबर पर आ गए हैं in the world largest reserve of lithium, which is a very big, big thing right now. अगर आज अभी की बात की जाए तो India has no facility to refine this metal. अभी रिफाइनिंग की फैसिलिटी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, very soon will be having that. China control approx 75% of lithium refining. दुनिया में लगभग 75% रिफाइनिंग जो है वो कंप्लीटली चाइना के कंट्रोल में है। अब देखिए यहाँ पर दो तरफ आपको स्केल्स दिख रहे हैं, रिजर्व का एंड प्रोडक्शन का। रिजर्व कितना ज़मीन की सतह के नीचे रिजर्व है इस मेटल का, तो बोलीविया इसमें सबसे आगे है, देन अर्जेंटीना है, फिर चिले है, अमेरिका है एंड ऑस्ट्रेलिया। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ये रिजर्व्स के मामले में इस तरीके से हम लोगों ने सीक्वेंसिंग किया। जहाँ प्रोडक्शन की बात आती है कि कितना रिफाइन हो रहा है, तो ऑस्ट्रेलिया से सबसे ज़्यादा, then Chile, China, Argentina and America. यहाँ अमेरिका में सिर्फ हज़ार मीट्रिक टन के आसपास की टोटल रिफाइनिंग होती है, वेयर एज ऑस्ट्रेलिया लगभग पचपन हज़ार के आसपास एनुअली इतना एक्सट्रैक्ट करता है। अब हम देखते हैं हम कहाँ पर स्टैंड करेंगे, बट रिजर्व्स के मामले में we are right now at sixth, क्योंकि अब हमको 5.9 मिलियन टन रिजर्व तो मिल ही चुका है। गवर्नमेंट की एक्सपेक्टेशन क्या है यहाँ पर? एक्सप्लोरेशन की जहाँ तक बात है, जहाँ तक बिडिंग की, ऑक्शन की बात है, तो जून मिड में सरकार चाह रही है कि पहला राउंड ऑक्शन का स्टार्ट हो जाए। जो भी कंपनीज इसमें पार्टिसिपेट करेंगी, अब ज़्यादातर जो कंपनीज होंगी वो इंडिया के साथ बाहर की कंपनीज भी यहाँ पर अपना हाथ आजमाएगी कि उनको भी ऑक्शन में मौका मिले। गवर्नमेंट इसको लार्जेस्ट फिगर में अगर हम देखें तो 2030 तक सरकार का क्या एक्सपेक्टेशन है? हम चाहते हैं कि 30% ऑटोमोबाइल जो फोर व्हीलर्स है वो कम्प्लीटली ईवी बेस्ड हो जाएं, लगभग 70% कमर्शियल व्हीकल्स कम्प्लीटली ईवी पे शिफ्ट हो जाएं एंड 80% टू व्हीलर एंड थ्री व्हीलर का सेगमेंट जो है वो ईवी पे शिफ्ट करे। चेंज आ रहा है but it is slow and gradual, एकदम इमीडिएट बड़े स्केल पर हम लोग ईवी में शिफ्ट नहीं कर रहे हैं। मार्केट में अभी अपार्ट फ्रॉम ईवी आप सबको पता है बायो पेट्रोल, बायो डीजल जिसको हम लोग बायोफ्यूल बोलते हैं वो भी आ रहा है। इंज-, फ्लेक्स इंजन यूज़ हो रहे हैं कार्स एंड, uh, जो भी आपके कमर्शियल व्हीकल्स हैं उन सब में भी। साथ ही साथ एविएशन फ्यूल की हम बात कर लें या हाई स्पीड डीजल की बात करें जो ट्रेन्स में डल रहा है, सभी जगहों पर ब्लेंडिंग होती है एथेनॉल के साथ। 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग अब इस साल से स्टार्ट हो चुकी है। तो वो भी एक बहुत बड़ा वे है कि हमारा डिपेंडेंस जो है वो फॉसल्स पर घटे या हम कहें नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज पर, पेट्रोल डीजल पे घटेगा। एट द सेम टाइम हम ईवी सेगमेंट में भी काफ़ी बड़े स्केल पर चेंजेस लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस खबर पर हम नज़र रखेंगे, इसमें जो भी बड़े फैक्चुअल चेंजेस आएंगे will definitely have a separate video over it also. So इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से फिर बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye, thank you so much and do subscribe the channel if you like this video. Bye bye.